हेलो, नमस्कार, जय हिंद। मैं Vivek आप सबका एम विद आरबी परिवार में स्वागत करता हूं। आज यह करणी का दूसरा वीडियो है। जिसने पहला वीडियो नहीं देखा वो जा कर के ज़रूर देखिएगा, मैंने उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। आज कल के जो शेष सवाल बचे थे उसके आगे मैं डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा। चलते हैं आज के क्वेश्चन पे। आज का क्वेश्चन है, करणी में बारह प्लस करणी में बारह प्लस करणी में बारह बराबर है ऑप्शन ए चार के, तीन के, छः के या छः से बड़े। जब इस प्रकार के सवाल आएंगे तो इसको कैसे हल करेंगे? इसको हल करने के लिए आपको क्या करना होगा, यदि जो बारह है, क्या है बारह, इस बारह को ऐसे दो टुकड़ों में डिवाइड करेंगे, इन बारह को ऐसे दो टुकड़ों में डिवाइड करेंगे जिनका अंतर कितना हो, एक। कितना होगा, जिनका अंतर एक हो। तो आप डिवाइड कर सकते हो कितने में, चार और तीन में। किसमें डिवाइड करेंगे, चार और तीन में। तो इसकी मल्टीप्लाई करो तो चार तीन बारह, बारह हो गया। लेकिन इनका जो अंतर लोगे तो कितना आना चाहिए, एक। इनका डिफरेंस कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। ऐसे ही दो टुकड़े आपको बना लेना है। कौन सा, यदि इसके टुकड़े करें तो उसका गुणा करोगे, आपस में गुणा करें तो वही संख्या प्राप्त हो, यानी चार तीन बारह, और डिफरेंस निकालें तो कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। जब यहाँ तक हो गया, यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद क्या करेंगे, अब यदि इन बीचों में प्लस लगा है, क्या लगा है, प्लस। यदि प्लस के सवाल हैं तो हम बड़ी वाली संख्या लेंगे और माइनस के सवाल हैं तो हम छोटी वाली संख्या लेंगे। तो यहाँ पे प्लस का सवाल है तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, चार, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर सेकंड। सेकंड क्या कह रहा है, करणी में छः प्लस करणी में छः प्लस करणी में छः। यहाँ पर देखो छः के दो टुकड़े करो तो हम कर सकते हैं कितना, तीन और दो, तीन और दो, तीन और दो की गुणा करोगे तो कितना प्राप्त होगा, तो आप बोलोगे छः प्राप्त होगा। और तीन और दो का डिफरेंस लोगे तो एक आएगा। या आपको यही ध्यान रखना है कि दोनों का मल्टीप्लाई करो, गुणा करो तो वही संख्या प्राप्त हो, और डिफरेंस अंतर निकालो, घटाना, तो आपको कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। तो यहाँ पे देखो प्लस का है तो बड़ी संख्या लोगे, माइनस का होगा यहाँ पे तो छोटी संख्या लोगे। तो यहाँ पे प्लस का है कि माइनस का, प्लस का है तो कौन सी संख्या लेंगे, बड़ी, यानी ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, तीन। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्ड। थर्ड क्या कह रहा है, एक सौ दस करणी में करणी में एक सौ दस माइनस करणी में एक सौ दस और माइनस करणी में एक सौ दस, ये कहाँ तक है, इन्फिनाइट तक है। इसका आपको क्या करना है, मान ज्ञात करना है। तो एक सौ दस के टुकड़े करो, एक सौ दस को तोड़ोगे दो जगह कितना आएगा, तो आप बोलोगे ग्यारह और दस, ग्यारह और दस की मल्टीप्लाई करोगे कितना हो जाएगा, तो एक सौ दस हो जाएगा। और इन दोनों का डिफरेंस लोगे तो कितना आना चाहिए, एक आ रहा है, आ रहा है एक। अब इसमें माइनस का है, जो माइनस का है तो छोटी वाली संख्या ले लेते हैं, प्लस का होता तो बड़ी संख्या ले लेते। तो यहाँ पे उत्तर कौन हो जाएगा, उत्तर दस हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है। चलेंगे चौथे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, अंडर रूट छः, सॉरी करणी छः गुणे में करणी छः गुणे में करणी छः गुणे में करणी छः। जब इस तरीके के सवाल मिलेंगे आपको कि वो मल्टीप्लाई में होगा, करणी एक ही डिजिट लगी होगी, लेकिन आपको देखना है एक ये लिमिट सीमा है, अनंत नहीं लगा इसमें है, ये लिमिटेड सीमा है। ऐसे सवाल को कैसे हल करेंगे, सबसे पहले जितना अंक दे रखा है उसको आप लिख लो। छः दे रखा है, छः ले लिए, क्लियर है। अब देखो ये कितनी बार है, तो एक दो तीन चार बार है। कितनी बार है, चार बार है। तो इसको आप जितनी बार है उतने मल्टीप्लाई करोगे किससे, दो से, तो करोगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, चार बार है तो चार मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें से एक माइनस कर देंगे और नीचे भी वही काम करेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, क्लियर है। ऊपर मल्टीप्लाई करो तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, और सोलह में से एक घटाओगे तो कितना बचेगा, पंद्रह। तो यहाँ पे छः की घात कितनी बनेगी, पंद्रह बटे और नीचे कितना आ जाएगा, सोलह। तो आपका उत्तर क्या बन गया, छः की पावर पंद्रह बटे सोलह। जब ये कब फॉलो करोगे, जब आप ये मल्टीप्लाई सेम डिजिट में होंगे और सबके बीच में गुणा का निशान लगा होगा और यहाँ पे एक लिमिट सीमा होगी, ये नहीं कि यहाँ पर डॉट डॉट करके इनफाइनाइट, तब ये नहीं फॉलो करेगा, तब ये नहीं करेगा। जब यहाँ पर एक लिमिटेड सीमा में होगा इस प्रकार के सवाल, तो सबसे पहले जो इसके अंदर लिखा होगा उसे लिखेंगे, उसके बाद जितनी बार होगा उतनी बार हम क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और माइनस एक करके माइनस एक उसके बीच नीचे फिर वही जितनी बार होगा उतने ही दो लिख करके हल करेंगे। अगले क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है, सवाल क्या कह रहा है, करणी में दो कितनी बार है, तो देखोगे पाँच बार है। तो सबसे पहले क्या लिखोगे आप, दो लिख लिए, दो लिख लिए, सबसे पहले आप दो लिख लो। अब देखो दो कितनी बार हैं, सबसे पहले जो इसके अंदर है वो तो लिख लिए। अब देखो कितनी बार हैं तो पाँच लोगे पाँच बार, तो यहाँ पर दो को कितने गुणा करोगे, पाँच बार, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो और गुणे दो और माइनस एक बटे फिर नीचे उतनी बार करोगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो और गुणे दो, पाँच हैं, पाँच बार लिखा तो पाँच बार। अब इसको बस हल कर लो, पाँच बार करोगे कितना आ जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, और बत्तीस में से एक कम होगा कितना हो जाएगा, इकतीस बटे बत्तीस। ये आपका उत्तर आ गया, दो की घात इकतीस बटे बत्तीस। किस ऑप्शन में मिल रहा है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
सिक्स क्या कह रहा है, सेम सवाल आपको नज़र आएगा। क्या कह रहा है कि करणी में पाँच मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई पाँच, लेकिन ये कहाँ तक है, अनंत तक है। कहाँ तक है, अनंत तक है। जब अनंत तक होगा तब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, जब अनंत तक होगा मल्टीप्लाई में तो इसका उत्तर वही हो जाएगा, यानी पाँच। जो करणी में दे रखा होगा वही इसका उत्तर होगा, यानी पाँच। क्लियर है। यदि फिक्स होता है, लिमिट में होगा तो आपको पावर लगा के हल करोगे। यदि उसके आगे डॉट डॉट लगा है, अनलिमिटेड तक है, तो जो उसके अंदर होगा वही उसका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। ये सवाल क्या करेंगे, इसको हल करने से पहले देखो क्या करते हैं। यहाँ पे कितना लिखा है, उनचास। तो उनचास का जब रूट निकालोगे तो कितना बचेगा, तो आप बोलोगे सात, और सात में आप उनतीस जोड़ो तो कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे छत्तीस, और छत्तीस का वर्गमूल करोगे कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे छः, और इस छः को फिर उन्नीस में ऐड करो, उन्नीस में ऐड करोगे कितना हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस का फिर से वर्ग निकालोगे कितना आ जाएगा, तो बोलोगे पाँच, और पाँच को फिर ग्यारह में ऐड करोगे कितना हो जाएगा सोलह, और सोलह का फिर वर्ग निकालोगे कितना हो जाएगा, तो बोलोगे चार, और चार को फिर पाँच में ऐड करोगे कितना हो गया, तो आप बोलोगे नौ, और नौ का फिर से वर्ग निकालोगे कितना आ गया तीन, तो इसका उत्तर कौन सा हो जाएगा तीन, यानी ऑप्शन किस ऑप्शन में मिल रहा है, किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर नाइन। यहाँ से क्या कह रहा है, ये जो करणी दे रखी है इसमें कौन सी करणी छोटी है और कौन करणी बड़ी है, ये बताना है। इसमें ये सवाल कैसे आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी करणी छोटी है या सबसे कौन बड़ा है कौन छोटा है। इनके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इनकी जो घातें हैं इनका आपको लाशा निकाल लेना है। क्या करना है, इनकी जो घातें हैं इनका लाशा निकाल लेना है। तो ये पर तीन है, यहाँ दो है और यहाँ पर तीन है, तो आपको लाशा किसका निकालना है, तीन दो और तीन का। कितना आ जाएगा निकाल लो, तीन से करोगे एक दो एक, फिर करोगे तीन से तो एक एक एक, ए, दो से, तो आपका यहाँ से ला देखोगे लाशा कितना आ रहा है, तो तीन दूना छः, तो लाशा कितना आ गया, तो बोलोगे छः। लाशा कितना आ गया, तो आप बोलोगे यहाँ से इसका लाशा कितना आ गया, छः आ गया। क्लियर है। आप देखो एक मिनट, लाशा कितना आ गया, तो आप बोलोगे लाशा छः आ गया। अब क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करोगे, ये तीन और दो, करणी में कितना है दो, इसको आप कैसे हल करेंगे, तो जो घात लगी है यहाँ पे घात कितनी है, तो यहाँ पे तीन है, कितनी है तीन, इस घात को किससे जो लाशा निकाले इससे आप भाग कर लोगे, तो यानी छः, छः बटे कितना करोगे, छः बटे तीन, तो कितना आएगा, तो आप बोलोगे दो आएगा। ये दो किस पे, इस वाले जो करणी के अंदर है इस पे आप घात चढ़ा दोगे तो इसका मान कितना आ गया, तो आप बोलोगे चार। दूसरा ले लेते हैं, दूसरा क्या दे रखा है, तो दूसरा दे रखा है तीन। इसमें घात कितनी है, तो यहाँ पे कितना होता है, वर्ग है तो यहाँ पे कितना होगा, तो यहाँ पे कितना होगा, तो आप बोलोगे यहाँ यहाँ पे दो होगा। अब दो को छः से भाग करोगे तो तीन आएगा, तो आप पावर किसकी लगाएंगे, इस पे तीन पे तीन की पावर लगा देंगे, तो ये कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे ये सत्ताईस हो जाएगा, होगा। अब फिर क्या आगे क्या है, अगला सवाल दे रखा है कितना, वो दे रखा है चार, तीन घात में है और करणी में कितना है चार। इसको फिर तीन जो है तीन को फिर छः से भाग करोगे कितना मिलेगा दो, तो यहाँ पर पावर किसकी लगा देंगे, चार की पावर दो, ये कितना हो जाएगा सोलह। अब यहाँ से देख लो यह आपका मान आ गया। पूछा क्या है, सबसे छोटी, सबसे छोटी कौन सी है, चार सत्ताईस सोलह, तो आप बोलोगे चार। और चार के सामने कौन सी भिन्न है, तो आप बोलोगे तीन करणी में दो। और ये किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन ए। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए सही होगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी करणी बड़ी है। इसमें क्या बताना है, करणी कौन सी बड़ी है। इसमें भी आपको क्या निकालोगे, लाशा ही निकालना होगा। तीन दो तीन, इसका भी लाशा कितना आएगा, छः आएगा। इसमें भी लाशा कितना आएगा, छः ही आएगा, सेम वही संख्या है। पहला सवाल देखो, इसमें घात कितनी है, तीन, करणी में कितना लिखा है पाँच। अब इस तीन से छः को भाग करोगे कितना मिलेगा, दो। अब दो को कहाँ पावर लगा देंगे, इस करणी के भीतर। इसका मान कितना आएगा, तो आप बोलोगे पच्चीस। कितना आएगा, पच्चीस। दूसरा करणी में कितना लिखा है, चार, करणी में कितना है चार, इसकी पावर कितनी है दो, पावर कितनी है दो। दो से फिर छः को भाग करोगे जो लासा आया था तो कितना मिलेगा, तो आप बोलोगे तीन। तो कर, करने के जो भीतर है उस पर घात कितनी लगा देंगे, तीन। ये कितना आएगा, चार चक्कू सोलह चक्कू चौंसठ। अगला कौन सा है, तो ये है तीन घात में और घात के अंदर करने में कितना है, तो छः। इसको भी भाग करोगे, छः को तीन से करोगे दो आएगा, तो यहाँ पर छः की घात कितनी लगा देंगे, दो। हल करोगे कितना आ जाएगा, तो आप बोलोगे छत्तीस। अब देखो ये मान आपके सामने आ गए। अब बोलेगा इसमें से कौन बड़ी है, कौन बड़ा है, पच्चीस चौंसठ छत्तीस, तो आप बोलोगे चौंसठ। और चौंसठ के सामने की भिन्न कौन सी थी, चौंसठ के सामने की करणी कौन सी थी, तो करणी में चार। किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ऑप्शन सी सही जवाब होगा। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कल नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।